नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News पूरे देश में कोरोना का प्रकोप छाया हुआ है तो वही अब बाड और बारिश ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है वैशाली प्रखंड में बाड का पानी बढ़ने से लोगों का जीवन अस्थव्यस्थ हो गया है कोरोना का संकट अभी दूर भी नहीं हुआ है कि बाड़ वर्षा के पानी ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है वैशाली प्रखंड के भगवान पूर रत्ती पंचायत अंतरगेत रुकुन पूर गाओ के लोग जो नहर के किनारे बसे है बाड के पानी ने जन जीवन अस्त व्यस्त कर दिया है मुख्य सड़क का संपर्प तक कट गया है पानी को पार करके जाने आने मवश्यों को चारे के लिए इन गाओ वालों को काफी दिकोतों का सामना करना पड़ता है लगतार इन संकटों का सामना करने के बाद भी प्रशासन और इस्थानिय जन प्रतिनी जियों द्वारा मदद नहीं मिलने से इन गाउवालों में भारी आक्रोश है बीरू रिपोर्ट, HBN News कोरोना का संकट अभी दूर भी नहीं हुआ है कि बाद एवं बार्शा के कहर ने लोग का जीना मुहाल कर दिया है मैस वक्त बैसाली प्रखंड के भावानपुरती पंचात अंतरगात एक छोटे से गाउ रुकुनपूर में हूँ आप देख सकते हैं यहां लोग को किस हाल में लोग की जिंदगी है बर्शा के पानी यहां बार्ट के पानी ने यहां के मुख सरक को बिलकुल अबरुद कर दिया है लेहां जीवन बसर करने वाले लगवार के 40-50 घर के लोग को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है आईए हम उनी से जानते हैं कि क्या परसानी है इस वक्त उन लोग की बताईए क्या परसानी है बर्शा से बहुत परसानी है उनकुल धिक्राइए हम लोग की रहने खाने के ही मुश्किल हो गया जी और दूसर क्या बतलाrobe किसी ने कोई मदद किया कोई मदद नहीं किया का यह अब बताए बर्शा का पानी इक इस और बहुत में लोग का पानी यह वर्च backyard है अब अपना नाम बताएंगे जी ओम परकास कुमार आपकाई कौन सा गाउंगा भगवानपूर अति पंचायत हुआ रुकुनपूर है अवार्ड नमर राथ करीब 25 दिन से है ऐसे परसानी और यहां पे बहुत दिक्कत है लोगों को आने जाने के लिए और दान का खेती जो है सब दह चुका है और जानपरत ने दी कोई भी मदद नहीं आया पहुचाए है यह लोग जी ठीक है और भी जानना चाहेंगे बताईए क्या परसानी है अब बताईए जी बताईए तो घर मेले पानी धूग गेलाए अपने अपने लगवा कमर की उचाई तक यह इस रास्ते पर पानी है लेकिन सरकार के नुमाइंदे लाख दावे करते हों सरकार भी लाख दावे करती है सुसासन की सरकार नितिश कुमार देते हैं लेकिन गरीबों की जहां तक सूत की बात हो उसमें अभी तक ना काफी है अवधेश कुमार HBN 22